क्रूस ट्रग केस में मुंबई के आर्थर रोड जेल में बंद बॉलिवूड अभीनेता शारुक खान के बेटे आरियन खान को आखिरकार बॉम्बे हाई कोट ने जमानत दे दी है आरियन खान बीते 26 दिनों से NCB की कस्टरडी और फिर जेल में बंद रहे आरियन खान की जमानत की खबर सामने आते ही बॉलिवूड गलियारों से रियाक्शन्स आने शुरू हो गए है रईस फिल्म के डारेक्टर राहुल धोलकिया ने इस संबंद में एक ट्वीट किया और कहा आखिरकार आरियन खान को बेल मिल ही गई राहुल धोलकिया के साथ साथ अभिनेतरी सयानी गुपता लिखती है आखिरकार प्रार्थना और हीलिंग आपको बता दे इस मामले में सोनू सूद का भी बड़ा बयान सामने आ गया है लगतार सोनू सूद शारुक खान को सपोर्ट कर रहे थे लगतार सोनू सूद जो है वो शारुक और आरियन के समर्थन में थे और अब आर्यन की जमानत पर ट्वीट करते हुए वो लिखते हैं, समय जब न्याय करता है तब गवाहों की जरूरत नहीं होती। सोनु के इस ट्वीट में आर्यन का जिक्र नहीं है, लेकिन इशारों ही इशारों में आर्यन की रिहाई पर उन्होंने अपना रियाक्शन दे दिया है। जब से आर्यन जेल गए हैं, कई सेलिबरिटी सोशल मीडिया पर शारुक और आर्यन के समर्थन में कुछ ना कुछ लगतार लिख रहे थे। और अब सोनुसूत के साथ साथ इन तमाम कलाकारों का ट्वीट ये दिखाता है कि इंडस्ट्री इस मुश्किल वक्त में शारुक के साथ खड़ी थी और इंडस्ट्री इस खुशी वाले वक्त में शारुक के साथ खड़ी है। नेक्स्ट नाइन, न्यूस्रूम के रिपोर्ट